ब्रह्मा विष्णु महेश, जय माँ पराशक्ति। सिद्धि प्राप्त करने हेतु हम मंत्र sadhna करते हैं, ध्यान sadhna करते हैं, भजन करते हैं। तो हमारा मंत्र सिद्ध या फिर हमारी ध्यान sadhna सिद्ध तब होती है जब हम एकाग्र होकर मंत्र sadhna करते हैं या फिर ध्यान करते हैं। लेकिन जब हम सिद्धि प्राप्त करने हेतु या फिर सूक्ष्म जगत के गूढ़ रहस्यों को जानने हेतु एकाग्र होकर मंत्र sadhna करने लगते हैं या फिर ध्यान केंद्रित करने लगते हैं, तो अचानक से हमारे दिमाग में ये विचार आने लगता है कि बनवारी लाल की बीवी भाग गई है, या फिर विचार कोई और भी हो सकता है। लेकिन मंत्र sadhna में, ध्यान sadhna में जैसे ही हमारे मन में कोई विचार आता है तो हम ये भी भूल जाते हैं कि हम मंत्र जप कर रहे थे या फिर ध्यान sadhna कर रहे थे। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जब आप मंत्र जप कर रहे होते हैं, meditation कर रहे होते हैं या फिर ध्यान sadhna कर रहे होते हैं या फिर नाम जप कर रहे होते हैं, तो उस वक्त आप अपने विचारों पर नियंत्रण कैसे पा सकते हैं। सपोज मैं अपनी आंखें बंद करके कंसंट्रेट करके खुद को एकाग्र करके एक मंत्र जप कर रहा हूं, लाइक ओम कर्कोटकाय नागकन्या आगच्छ आगच्छ कुरु कुरु फट स्वाहा। तो उसी बीच मेरे मन में ये विचार आया कि अंधेरा होने वाला है या फिर बारिश आने वाली है। तो जैसे ही मेरे मन में ये विचार आया कि बारिश होने वाली है या फिर अंधेरा होने वाला है, तो यकीनन मैं मंत्र जप करना भूल जाऊंगा, अपनी मंत्र sadhna से या फिर ध्यान sadhna से विमुख हो जाऊंगा। तो जब आप meditation कर रहे होते हैं या फिर मंत्र जप कर रहे होते हैं और अचानक से आपके मन में एक विचार उत्पन्न हो जाता है, तो आपको रुक जाना है और आपको उस विचार के बारे में कुछ इस तरह से ट्रीट करना है कि अंधेरे होने वाला जो विचार अभी मेरे मन में आया था वो विचार मैं नहीं हूँ। वो विचार मैं क्यों नहीं हूँ? क्योंकि मैं उस विचार को देख सकता हूँ। देख सकता हूँ मतलब मैं उस विचार के बारे में सोच सकता हूँ या फिर गौर कर सकता हूँ। मैं इसको इसलिए देख पा रहा हूँ क्योंकि ये कोई दूसरा है। तो जो भी विचार मेरे मन में आया था वो मैं तो नहीं हूँ। तो ये विचार अलग है और मैं बिल्कुल अलग हूँ। और ये मैं कौन है? ये मैं मेरा ये शरीर भी नहीं है और ना ही ये मैं मेरा सूक्ष्म शरीर है। ये मैं मेरे सूक्ष्म शरीर के भीतर बैठी हुई परम तत्व परमात्मा की एक परम सत्ता है, जो कि अभी वास्तव में सुप्त अवस्था में पड़ी हुई है। तो सीधी सी बात है, ध्यान sadhna के दौरान या फिर मंत्र sadhna के दौरान जो भी विचार मेरे मन में आया था वो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। अगर वो मैं होता तो फिर मैं उसको देख कैसे पाता या फिर मैं उसके बारे में सोच कैसे पाता या फिर मैं ये कहना चाहूँ कि मैं उस विचार को स्कैन कैसे कर पाता। तो जो विचार भी मेरे मन में आया था वो यकीनन मैं नहीं हूँ और मैं ये शरीर भी नहीं हूँ और ना ही मैं अपना ये सूक्ष्म शरीर हूँ। मैं मेरे ही सूक्ष्म शरीर के भीतर विराजित उस परम तत्व परमात्मा की एक परम सत्ता है। और जो भी विचार मुझे ये आ रहे हैं वो इस शरीर के साथ इस स्थूल जगत में सरवाइव करने के रेडियस के अंडर में आएगा। मतलब सूक्ष्म जगत में इस विचार की कोई वैल्यू नहीं है। तो जब भी आपके मन में कोई विचार उत्पन्न हो जाता है तो, तो आपको वहीं पर फुल स्टॉप लगा देना है और उस विचार के बारे में ये सोचना है कि ये जो विचार मुझे अभी आया था ये मैं तो बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं क्यों नहीं हूँ? क्योंकि मैं इसके बारे में सोच पा रहा हूँ, इसको स्कैन कर पा रहा हूँ, इसको देख पा रहा हूँ। मैं इसको इसलिए देख पा रहा हूँ क्योंकि ये कोई दूसरा है, मतलब ये मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। इसके अलावा मंत्र जप करते वक्त या फिर ध्यान sadhna करते वक्त कोई भी रैंडम थॉट आपके मस्तिष्क में आने लगता है तो उसके बाद आप अपने दाएं पैर का जो अंगूठा होता है उसको महसूस करना शुरू कर दीजिए। मतलब आपका जो ध्यान है अपने दाएं पैर के अंगूठे पर केंद्रित कीजिए और उसके बाद धीरे-धीरे ऊपर को बढ़िए। मतलब ये मेरा अंगूठा है, उसके बाद मेरे पैर की ये एड़ी आ गई, उसके बाद मेरा ये घुटना आ गया, उसके बाद मेरी ये कमर आ गई। ऐसे ही आपको अपनी बॉडी को स्कैन करना है। लेकिन अगर आप एक बॉय हैं, मतलब अगर आप एक पुरुष हैं, तो आपको अपने दाहिने हिस्से को ही स्कैन करना रहेगा और अगर आप एक स्त्री हैं तो आपको अपने शरीर के बाएं हिस्से को ही स्कैन करना रहेगा। इसके अलावा अगर आप अपने विचारों पर नियंत्रण करना चाहते हैं तो आप अपनी सांसों को भी स्कैन कर सकते हैं। और जो ये सांसें होती है, हमें ऐसा लगता है कि ये तो सिर्फ हमारे पेट तक ही गई है, लेकिन आपको सच बताऊं तो हमारे शरीर में जितनी भी नाड़ियां होती हैं, हमारी जो सांस होती है वो पूर्ण रूप से हमारे शरीर के हर अंग में पहुंचती है। तो आपको अपनी जो सांसें होती हैं वो स्कैन करनी है कि अब मैं सांस खींच रहा हूं, अब मेरी जो सांस है वो नाक के रास्ते गले तक पहुंच गई है, उसके बाद मेरी चेस्ट में पहुंच गई है, उसके बाद मेरी नाभि में पहुंच गई है, उसके बाद मेरी जांघों पर पहुंच गई है, घुटनों पर पहुंच गई है और मेरे पैर के अंगूठे में पहुंच गई है। आपको ये प्रोसेस सांस के खींचने के साथ करना है और सांस को छोड़ने के साथ आपको उसका अपोजिट प्रोसेस करना है। तो विचारों पर नियंत्रण पाने के ये तीन बहुत ही अच्छे तरीके हैं। एक तो ध्यान sadhna या मंत्र sadhna करने से पहले आपको अपनी सांसों को स्कैन करना है। दूसरा, आप अपने आप को शांत करने के लिए अपने अंगूठे पर कंसंट्रेट कीजिए। उसके बाद धीरे-धीरे आप अपने ध्यान को ऊपर ला सकते हैं। और तीसरा तरीका है, अगर आप ध्यान करने के लिए या फिर मंत्र जप करने के लिए बैठ ही गए हैं और ओम कर्कोटकाय नागकन्या आगच्छ आगच्छ कुरु कुरु फट स्वाहा बोलते ही आपके मन में विचार आया कि परमाणु बम फट गया, आपके मन में कोई रैंडम विचार आ जाता है, तो उसके बाद आपको उस विचार को कुछ इस तरह से स्कैन करना है कि ये जो विचार मुझे अभी आया ये मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं इस विचार को देख सकता हूँ, इसे स्कैन कर सकता हूँ, इसके बारे में गौर कर सकता हूँ। अगर ये विचार मैं होता तो फिर मैं इसके बारे में सोच नहीं पाता और ना ही मैं इसको स्कैन कर पाता। तो ये विचार अलग है और मैं बिल्कुल अलग हूँ। और मैं कौन? मैं ये शरीर भी नहीं हूँ और ना ही मैं इस शरीर को ऑपरेट करने वाला सूक्ष्म शरीर हूँ। मैं मेरे सूक्ष्म शरीर के भीतर बैठी हुई परम तत्व परमात्मा की एक सत्ता हूँ।
वैसे तो परम तत्व परमात्मा की ये सत्ता कण कण में फैली हुई है, लेकिन मेरे सूक्ष्म शरीर के भीतर जो परमात्मा की सत्ता है वो अभी सुप्त अवस्था में पड़ी हुई है और उसको जागृत करने के लिए ही मैं ध्यान साधना करता हूँ या फिर मैं मंत्र साधना करता हूँ। और उस दौरान मुझे जो ये विचार आ जाते हैं, ये विचार तो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं इस विचार को देख सकता हूँ, इसे स्कैन कर सकता हूँ, इसके ना आने के बारे में सोच सकता हूँ, प्लान कर सकता हूँ। तो जब भी आपको मंत्र साधना या फिर ध्यान साधना के दौरान कोई विचार अचानक से आ जाता है तो उस विचार की जितनी भी सत्ता है उसे खत्म करने के लिए आपको कुछ इस तरह का माइंड मेकअप बनाना पड़ता है और ये 101% काम करता है। अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि कमेंट के माध्यम से या फिर एक वीडियो के माध्यम से मैं आपको जवाब दे पाऊं। और सूक्ष्म संसार के विषय में मैं एक सीरीज चला रहा हूं। अगर आपने मेरा ये वाला वीडियो देख ही लिया है तो आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। अगर आप उस प्लेलिस्ट को चेक करते हैं तो यकीनन सूक्ष्म जगत के विषय में आज तक के आपके जितने भी भ्रम रहे हैं वो काफ़ी हद तक दूर हो जाएंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ब्रह्मा, विष्णु, महेश एंड जय माँ पराशक्ति।
वैसे आपको मैं सच बताऊं तो जब आप कमेंट करते हैं नाइस थॉट्स, तो आपको ये नहीं पता है कि जो ये थॉट्स होते हैं ना, वही इंसान के सबसे बड़े दुश्मन होते हैं। स्पेशली अगर आप सूक्ष्म संसार की यात्रा करना चाहते हैं या फिर सिद्धियां प्राप्त करना चाहते हैं, भले ही वो पर्चा लिखने वाले जैसे निम्न स्तर की सिद्धि ही क्यों ना हो, तो आपको नाइस थॉट्स जैसे निम्न स्तर के कमेंट्स को भी इग्नोर करना रहेगा।
अपने आप को शांत करने के लिए या फिर अपने विचारों पर विराम लगाने के लिए फिर ध्यान करने से पहले आप कुछ इस तरह से अपनी अवस्था को सूक्ष्म संसार के अनुकूल बना सकते हैं। जैसे कि हमारे माइंड में कुछ रिकॉर्ड पहले से ही मौजूद हैं, जैसे कि Yogi, Modi, Owaisi, Russia, Ukraine, social media, YouTube, Facebook, Puttilal, I mean Putin. तो जितना भी ये यूजलेस कूड़ा आपने अपने दिमाग में स्टोर किया हुआ है, आपको ध्यान साधना करने से पहले या फिर मंत्र जप करने से पहले ये जितनी भी आपके दिमाग में स्टोरेज बनी हुई है, इस स्टोरेज को आपको कुछ इस तरह से डिलीट करना है कि आप इन इंसानों को या फिर इन तथ्यों को दूर दूर तक जानते ही नहीं, ये पता नहीं है कौन। हाँ, जब मैं इस स्थूल जगत में सर्वाइव करने लगूंगा तो जरूर मैं इनको जानता हूँ, और अगर मैं सूक्ष्म संसार में एंट्री कर रहा हूँ तो मैं इनमें से एक भी इंसान को जानता नहीं हूँ, क्योंकि सूक्ष्म जगत में आपके द्वारा किए गए M B A, L L B की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही ये सूक्ष्म संसार में काम आएगा। आपका किया गया M B A, L L B या फिर कोई अन्य डिग्री सिर्फ इस स्थूल जगत में ही काम आती है। तो इस स्थूल जगत की जितनी भी आपकी उपलब्धियां हैं उनको आपको इस स्थूल जगत में ही रखकर सूक्ष्म संसार में आना है।